आज एक ऐसी चीज का शिलान्यास हो रहा है जिसकी पूरी दुनिया में गूंज होने वाली है। ये छोटी बात नहीं बता रहा हूं मैं, पूरे विश्व में सबसे पहला, हजारों साल पुराना सबसे पहला बंदर ये गुजरात के lothal का बंदर, 5000 साल पुराना बंदर। अगर दुनिया के किसी के पास ऐसी कोई जगह होती तो पूरी दुनिया को पागल करके छोड़ देता दोस्त। लेकिन अब जब मुझे भारत से सरकार में बैठ करके सेवा करने का मौका मिला है, तो आज lothal में नेशनल मैरीटाइम heritage complex का शिलान्यास भी किया गया है। हिंदुस्तान की सामुद्रिक शक्ति, दुनिया के संदर्भ में सामुद्रिक शक्ति, 5000 साल का हमारा सामुद्रिक जीवन को लेकर के ये ऐतिहासिक म्यूजियम बनने वाला है। आप कल्पना कर सकते हैं पूरे विश्व का कितना बड़ा टूरिज्म हमारे lothal में आने को मजबूर हो जाएगा। गुजरात को रोजी रोटी के लिए कितनी बड़ी सुविधाएं हो जाएगी। साथियों, lothal हमारी सामुद्रिक ताकत का प्रतीक रहा है। दुनिया के अनेक देशों के लोग वहां नजदीक में वल्लभी यूनिवर्सिटी थे, वहां लोग आया करते थे, अध्ययन करने के लिए पहुंचते थे कि कैसे ये पोर्ट काम कर रहा है और इस क्षेत्र के व्यापार को बढ़ाने में मदद कर रहा है। कहते हैं एक समय था जब सैकड़ों की तादाद में वहां झंडे फहरते थे और दुनिया के कई देश के झंडे वहां फहराया करते थे। नेशनल मैरीटाइम heritage complex हमें उसी गौरव का एहसास कराएगा। और ये भी मैं बता दूं, आज मैंने इसका शिलान्यास किया है, उद्घाटन कौन करेगा? कौन करेगा? मुझे विश्वास है देश के आशीर्वाद मेरे साथ है, उसका उद्घाटन भी हम ही करेंगे। इस कॉम्प्लेक्स में म्यूजियम भी होंगे, थीम पार्क भी होंगे, रिसर्च सेंटर भी होगा, होटल और रिसोर्ट भी होंगे। यानी ये भारत की समृद्ध सामुद्रिक विरासत से दुनिया को परिचित कराने का माध्यम तो बनेगा ही, साथ ही टूरिज्म को बढ़ावा देने का भी जरिया बनेगा। इस कॉम्प्लेक्स के तौर पर भारत को ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया को एक नई विरासत मिलने जा रही है। साथियों, हमारी सरकार द्वारा जो मैं मध्य गुजरात कहता था, एक पूर्वी पट्टी, एक पश्चिमी पट्टी और एक पूरा राजस्थान और महाराष्ट्र को जोड़ने वाला हमारा बीच का इलाका, जिसको हम सेंट्रल विस्टा कह सकते हैं। अगर इस मध्य भाग का विकास की आवश्यकताओं को देखते हुए विकास की अनेक परियोजनाओं पर काम किया जा रहा है। अहमदाबाद मुंबई बुलेट ट्रेन का काम तेजी से जारी है। ये ट्रेन गुजरात को एक नई पहचान देगी और हिंदुस्तान का गौरव बढ़ाएगी। यहां के उद्यमियों की मुंबई से कनेक्टिविटी और आसान करेगी। आज अहमदाबाद को मेट्रो का उपहार तो मिल ही चुका है, इसके अलावा बड़ोदरा मुंबई Express way से भी सेंट्रल गुजरात के लोगों और यहां के उद्योगों को बहुत फायदा होगा। साथ ही सरकार साणंद बेचराजी को ऑटोमोबाइल हब की तरह विकसित करने पर काम कर रही है। वहीं धोलेरा को वर्ल्ड क्लास कॉमर्शियल हब की तरह विकसित किया जा रहा है। इसमें dholera airport भी शामिल है।